मैं दीपिका एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूं। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hockey Asian Champions Trophy 2023 के सेमीफाइनल्स की। जी हां, आज के दिन खेला गया सेमीफाइनल जहां पर भारत हमें खेलती हुई नजर आई एक ऐसी टीम के खिलाफ जिन्हें उन्होंने अब तक हुए इस चैंपियंस ट्रॉफी के अंदर वो हराने में कामयाब नहीं हो पाई थी। और हम बात कर रहे हैं जापान की। भारत का आज दूसरा सेमीफाइनल का मुकाबला था, उससे पहले एक सेमीफाइनल ऑलरेडी हो चुका था मलेशिया और साउथ कोरिया के बीच, जहां पर मलेशिया ने 6-2 से मुकाबले को जीतते हुए फाइनल्स में एंट्री मार ली, जिसके बाद शुरू हुआ भारत का सेमीफाइनल मुकाबला। और इंडियन टीम ने काफ़ी ही शानदार प्रदर्शन करते हुए जापान को 5-0 से हराया और इसी के साथ फाइनल्स में इंडियन टीम पहुंच गई है। बात की जाए मुकाबले की तो इस मैच का पहला क्वार्टर गोललेस रहा, जिसके बाद भारत की तरफ से आकाशदीप सिंह ने इस मुकाबले का पहला गोल मारा 19वीं मिनट में और इसी के साथ भारत को 1-0 की लीड पे पहुंचाया। वहीं हाफ टाइम खत्म होने से पहले कप्तान हरमनप्रीत सिंह और उनके साथ साथ मनदीप सिंह ने भी गोल मारते हुए भारत को 3-0 की लीड में पहुंचा दिया। जिसके बाद बारी आई क्वार्टर नंबर तीन की, जहां पर भारत की तरफ से बात की जाए सुमित ने उस लीड को आगे एक्सटेंड किया और इसी के साथ भारत 4-0 की लीड में जा पहुंचा। वहीं आखिर में बात होती है फाइनल क्वार्टर की, जहां पर एक और गोल हमें देखने को मिला भारत के सेल्वम कार्थी की तरफ से और इसी के साथ फाइनली भारत ने अपना फाइनल्स का स्पॉट सील किया जापान को 5-0 से हराते हुए। वहीं बात करते हैं तो दो सेमीफाइनल्स के अलावा आज फिफ्थ प्लेस का मैच भी हुआ था पाकिस्तान और चाइना के बीच, जहां पर पाकिस्तान ने चाइना को 6-1 से बीट किया। और अब कल के दिन रहने वाला है इस एशियन चैंपियंस ट्रॉफी का द अल्टीमेट फाइनल्स, जो कि होगा भारत और मलेशिया के बीच और ये मुकाबला ठीक रात साढ़े आठ बजे शुरू हो जाएगा। तो आप सभी ज़रूर जुड़ जाइएगा कल इस फाइनल्स को देखने के लिए और आप इसको लाइव देख सकते हैं Star Sports First, Star Sports Select H D two और फैन कोड ऐप पर। और हम उम्मीद करेंगे कि इंडियन टीम इस मुकाबले को जीतते हुए ही, यानी कि टाइटल के साथ ही इस टूर्नामेंट को ख़त्म करेगी। और जैसे ही मुकाबला खत्म होगा रिजल्ट्स लेकर तो हम आप सभी के साथ जुड़ ही जाएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी स्पोर्ट्स रिलेटेड अपडेट्स जानने के लिए चैनल के साथ ज़रूर जुड़े रहें, उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। So thank you for watching the video.